आज हम बनाएंगे साबुदाना बड़ा इसके लिए हम लेंगे साबुदाना एक कटोरी इसको हम दो तिन घंटों के लिए पानी में बिगो देंगे ताकि हमारा साबुदाना अच्छे से फुल जाए हमारा साबुदाना रड़ी है यह अच्छे से फुल भी गया हुए है अब हम लेंगे तीन उबले हुए आलू दो हरी मिर्च एक टुकड़ा अधरक और धनिया आलू को हम अच्छे से मैश करेंगे और बाकी मिसाले को हम ग्राइंड करेंगे इन सबको अब मिक्स करना है अब हम इसमें एक चमच नमक डालेंगे मैंने सेंदा नमक डाला है अब हम इसमें एक चमच काली मिर्च पॉडर डालेंगे और अच्छे से मैश करेंगे इन सब को अच्छे से मिक्स करना है, अब एक कटोरी में थोड़ ते लेकर हाथों में मल लेना है, अब इसको गोल गुमाकर हलका हाथों से प्रेस करना है और बड़ा की शेव देनी है हमने कटाई में तेल गरम कर लिया है अब हम इसमें अपने बड़े फ्राइ करेंगे तेल को हम मीडियम आंच पे रखेंगे अब इसको हमने पलपना है यह हमारे बड़े रड़ी हो चुके हैं इसको अब हम निकालेंगे अब मैंने बचे हुए बड़े भी तेल में डाल दी है इनको भी मैं अच्छे से फ्राइ करूंगी अब मारे गर्मा गर्म बड़े खाने को त्यार हैं घचे हुए उए झाल अब पार बड़े पार अभ़े ने को अब मारे बड़े पार अब मारे बड़े खाने को तुके हैं